Hello guys, welcome to High Tech Info YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं आपके television के साथ। तो गाइस, मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को television पर शेयर करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप कुछ ही सेकंड के अंदर अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं आपके television पर, जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल फ़ोन में मौजूद सभी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और आप अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने television पर यूट्यूब और काफ़ी सारे एप्लीकेशन भी चला सकते हैं। आप कोई भी गेम प्ले कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आप भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर करना चाहते हैं आपके television की स्क्रीन पर, तो आज की इस वीडियो को आप देखते रहिए। और वीडियो का आगे प्रोसीड करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, प्लीज़ आप आज के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं। तो गाइस, आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को अगर आप television पर शेयर करना चाहते हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन और आपके television पर एक ऑप्शन होना चाहिए जिसका नाम है wireless display, या फिर हम उसको कास्टिंग भी कह सकते हैं। तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन और television पर wireless display और कास्टिंग का ऑप्शन है तो आप बहुत आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं आपके television की स्क्रीन पर। लेकिन गाइज़, अगर आपके मोबाइल फ़ोन और television में wireless display और कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो आप घबराइए मत, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके television और मोबाइल फ़ोन में कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो किस प्रकार से आपको आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर करना है आपके television के साथ। तो सबसे पहले गाइस, मैं उन लोगों के लिए बताता हूँ जिनके television और मोबाइल फ़ोन में wireless display और कास्टिंग का ऑप्शन है। उसके बाद मैं बताऊंगा कि उन लोगों को क्या करना चाहिए जिनके television और मोबाइल फ़ोन में wireless display का ऑप्शन नहीं होता है, वो लोग किस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं television के साथ। तो चलिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ जिनके मोबाइल फ़ोन और television में wireless display का ऑप्शन है उनको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले गाइस, आपको अपने television के होम स्क्रीन पर आना है। होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने television के सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं, सेटिंग्स का यहाँ पे ऑप्शन है। अब आपको सेटिंग्स के ऑप्शन को ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर आप एक ऑप्शन देख सकते हैं wireless display का। इस ऑप्शन को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद गाइज आपको इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। अभी ये ऑप्शन ऑफ है तो सबसे पहले हम इस ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं।
तो एज you can see यहाँ पर हमने अपने television पर wireless display के ऑप्शन को ऑन कर लिया है। अब गाइज आपको आपके मोबाइल फ़ोन में भी wireless display के ऑप्शन को ऑन कर लेना है। किस प्रकार से आपको ऑन करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले गाइज आपको आपके मोबाइल फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल में जाना है। नोटिफिकेशन पैनल में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है कास्ट का, यहाँ पर एक ऑप्शन है, I hope आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं मोबाइल के नोटिफिकेशन पैनल में यहाँ पे एक ऑप्शन है जिसका नाम है कास्ट। इस ऑप्शन को हम ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप एक ऑप्शन देख सकते हैं सेटिंग्स, आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्मार्ट टीवी wireless display, आपको इस पर क्लिक करना है। तो एज you can see यहाँ पर कनेक्टिंग लिखा आ रहा है। तो एज you can see हमारी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन शेयर हो चुकी है हमारे television पर। अब यहाँ पर गाइस मैं आपको यूट्यूब पर कुछ वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।
Hello guys, welcome to High Tech Info YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम असेंबल करने वाले हैं एक C P U I seven processor के साथ। तो असेंबलिंग शुरू करने से पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि आज के इस वीडियो में मैं किन किन कंपोनेंट्स का यूज़ करने वाला हूँ। तो शुरुआत करते हैं कैबिनेट से। ये है गाइस इस कैबिनेट, और ये है डी वी डी राइटर, और ये है हार्ड डिस्क, और ये है आई सेवन प्रोसेसर, और ये है मदरबोर्ड।
तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं वीडियो के साथ साथ आप साउंड भी सुन सकते हैं।
और इस वीडियो में गाइस मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ जेब्रोनिक्स का एक्स सिक्सटी वन मदरबोर्ड, और ये है एक D D R three RAM, और ये है थर्मल ग्रीस, और इसे कहते हैं C P U cooling fan.
अभी गाइस आप देख सकते हैं मैं अपने television पर यूट्यूब चला रहा हूँ with the help of my mobile phone. इसी प्रकार से गाइस आप जो भी आपके मोबाइल फ़ोन पर करेंगे सेम वही चीज़ आप अपने television की स्क्रीन पर भी देख पाएंगे। तो गाइस अगर आपके मोबाइल फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल में कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो आप मोबाइल की सेटिंग्स में जाकर भी इस ऑप्शन को देख सकते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल में ये ऑप्शन नहीं है तो, तो आप सेटिंग्स में भी जाकर देख सकते हैं। तो गाइस अभी मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से आप आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं आपके television की स्क्रीन के साथ। ये प्रोसीजर गाइस उन लोगों के लिए था जिनके मोबाइल फ़ोन और television में wireless display या फिर कास्टिंग का ऑप्शन मौजूद है। लेकिन गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन और आपके television में wireless display या फिर कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं अभी मैंने अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन किया हुआ है और प्ले स्टोर में यहाँ पर कास्टिंग और wireless display के लिए काफ़ी सारे एप्लीकेशन दिए गए हैं। तो इनमें से आप कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपने मोबाइल फ़ोन में wireless display और कास्टिंग के ऑप्शन को एक्सेस कर सकते हैं।
तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल फ़ोन के ऐप स्टोर में काफ़ी सारे एप्लीकेशन दिए गए हैं कास्टिंग और wireless display के लिए। तो गाइस इनमें से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में कास्टिंग और wireless display को एक्सेस कर पाएंगे। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ अगर आपके television में wireless display या फिर कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो किस प्रकार से आप अपने television में कास्टिंग और wireless display का ऑप्शन को एक्सेस कर पाएंगे। तो गाइस अगर आपके television में wireless display और कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है तो उसके लिए आपको एक डिवाइस परचेज़ करना होगा जिसका नाम है anycast डिवाइस। उस डिवाइस का परचेजिंग लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर दिया है। उस लिंक की मदद से आप उस anycast डिवाइस को परचेज़ कर सकते हैं। anycast डिवाइस गाइस बहुत ही ज़्यादा सस्ता आता है। वीडियो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक की मदद से आप anycast डिवाइस को परचेज़ कर सकते हैं। तो गाइस अब मैं आपको बता दूं कि आपको anycast डिवाइस का सेटअप किस प्रकार से करना होगा अपने television में। तो आपके television में anycast डिवाइस का सेटअप किस प्रकार से करना है ये जानने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक कीजिए। उस वीडियो में मैंने पहले से ही बता रखा है कि किस प्रकार से आपको anycast डिवाइस का सेटअप करना होता है। anycast डिवाइस का सेटअप आपको कैसे करना है आपके television में, उस वीडियो का लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगा। उस वीडियो को देखकर आप ये जान सकते हैं कि किस प्रकार से आप अपने television में भी wireless display और कास्टिंग का ऑप्शन को एक्सेस कर पाएंगे। तो गाइस आज के इस वीडियो में आपने जाना किस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं आपके television के साथ। अब यहाँ पर गाइस मैं आपको यूट्यूब पर कुछ वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।
Hello guys, welcome to High Tech Info YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम असेंबल करने वाले हैं एक C P U i seven processor के साथ। तो असेंबलिंग शुरू करने से पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि आज के इस वीडियो में मैं किन किन कंपोनेंट्स का यूज़ करने वाला हूँ। तो शुरुआत करते हैं कैबिनेट से। ये है गाइस एक कैबिनेट, और ये है डी वी डी राइटर, और ये है हार्ड डिस्क, और ये है आई सेवन प्रोसेसर, और ये है मदरबोर्ड।
तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं वीडियो के साथ साथ आप साउंड भी सुन सकते हैं।
और इस वीडियो में गाइस मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ जेब्रोनिक्स का एस सिक्सटी वन मदरबोर्ड, और ये है एक D D R three RAM, और ये है थर्मल ग्रीस, और इसे कहते हैं C P U cooling fan.
अभी गाइस आप देख सकते हैं मैं अपने television पर यूट्यूब चला रहा हूँ with the help of my mobile phone.
That's it दोस्तों, I hope आज के वीडियो आप सभी के लिए जरूर हेल्पफुल होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आपके कोई भी सुझाव है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप इस वीडियो के नीचे देखे कमेंट सेक्शन में अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी कभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको इस वीडियो के नीचे देखे लाल कलर के सब्सक्राइब का बटन को अभी कभी दबा देना है और आप सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों नमस्कार।